तो एपिसोड 143 की शुरुआत मोजो और जेजे से होती है। वो दोनों भी चार्ट ले जा रहे होते हैं तो इतने में ही वहाँ डेनिस आकर कहती है, मोजो लो स्ट्रॉबेरीज खाओ, मैं तुम्हारे लिए बेरीज लाई हूँ। तो मोजो कहता है, अरे हटो यहाँ से, ये कोई स्ट्रॉबेरीज खाने का वक्त है क्या? तुम्हारे हाथ चिपचिपे हैं, दूर रखो, वरना हमारे चार्ट गंदे हो जाएंगे। पता नहीं हम क्यों ऐसे चार्ट लेकर जा रहे हैं। तो जेजे कहता है, हमें एजेंसी चलानी है, ये हमारा काम है, मैंने ही तुम्हें ऐसे चार्ट ले जाने के लिए कहा था मुजो। तो ये सुनकर मुजो नाराज होकर वहां से चला जाता है। तो जेजे डेनिस से कहता है, बुरा मत मानना, वो ऐसा ही है, लाओ मुझे स्ट्रॉबेरीज खिलाओ। फिर जेजे से बात करके डेनिस वहां से चली जाती है। तो मुजो जेजे से कहता है, तुम बाहर के लड़की के सामने मुझ पर ऐसे कैसे चिल्ला सकते हो, मेरा दिल कितना नाजुक है पता है ना तुम्हें। तो जेजे कहता है, मुझे माफ कर दो मुजो, मान जाओ प्लीज, तुम उस लड़की पर चिल्लाए इसलिए मैं तुम पर चिल्लाया। तो मुजो कहता है, मैं उस पर चिल्लाया क्योंकि मैं दोबारा प्यार में नहीं गिरना चाहता, प्यार व्यार सब बेकार है, तुम्हें अयान छोड़कर चली गई और मुझे वो गुलिज। ऐसा कहकर वो दोनों भी रोने लगते हैं। तो इतने में ही वहाँ बुलुत आता है तो वो दोनों भी उसे देखकर शांत हो जाते हैं। इतने में ही वहाँ डेरेन आकर सब पर चिल्लाती है, काम करो काम करो, बैठे मत रहो। तो सब काम पर लग जाते हैं। फिर सीन डेरेन पर शिफ्ट होता है। वो चिल्लाकर कहती है, मुझे इन कपड़ों में अटपटा लग रहा है। तो जान कहता है, डेरेन फोकस करो। ऐसा कहकर जान Sanem को कैमरा में कैप्चर करता है। फिर सब सेट पर आ जाते हैं। तो जान कहता है, ओके सब अपनी अपनी पोजीशन ले लो। एंटोनियो तुम्हें क्लियोपात्रा के पीछे जाकर उसके हाथों को किस करते हुए उसके परफ्यूम में खो जाना है। तो सबको याद है ना कि सबको क्या करना है? तो डेरेन कहती है, एक मिनट मैं नर्वस हो गई हूँ। फिर सीन अजीज पर शिफ्ट होता है। वो निहात पापा के साथ गेम खेल रहे होते हैं। इतने में ही वहाँ मेहरबान आकर कहती है, मैं आपको घर लेने आई हूँ। तो होमा ये सब दूर से देख रही होती है। तो अजीज कहते हैं, क्या तुम श्योर हो? तो मेहरबान कहती है, हाँ। फिर वो दोनों भी वहाँ से चले जाते हैं। फिर सीन डेरन पर शिफ्ट होता है। सस्ता बजट होने के कारण Sanem ही उसके मेकअप का टचअप करती है। तो डेरन कहती है, Sanem गर्मी हो रही है, प्लीज मेरे लिए स्मूथी बनाकर लाओ। जी जी तुम पानी दो। तो Sanem कहती है, आपके नखरे तो क्लियोपेट्रा से भी ज्यादा है, मैं अभी आती हूँ। फिर सीन जान पर शिफ्ट होता है। वो फार्म में Sanem का स्कार्फ ढूंढता है। तो Sanem वहां आकर उसे कहती है, आप कुछ ढूंढ रहे हैं क्या? तो जान कहता है, नहीं। पर जान को Sanem पर शक हो जाता है, इसलिए Sanem वहां से भाग जाती है। फिर सीन लैला और एमरे पर शिफ्ट होता है, जहां एमरे लैला से कहता है, हमारे पास कार के बहुत सारे पैसे हैं लायला, तुम ये जॉब छोड़ दो, मैंने तो छोड़ दी है। वो आदमी मुझे अच्छे से ट्रीट नहीं करता था। हमारे पास पैसे हैं, हम अपना कोई बिजनेस खोल लेंगे, तुम कहो तुम्हें क्या पसंद है। तो लायला कहती है, मुझे तो म्यूजिक बहुत पसंद है एमरे, मतलब वो मैं दिल से पसंद करती हूँ। तो एमरे कहता है फिर तो ठीक है, अब हम म्यूजिशियन ही बनेंगे। तो लायला कहती है क्या ये सच है एमरे, क्या कोई ड्रीम है ये? तो एमरे कहता है हाँ, सपने देखने चाहिए, सपने सच होते हैं। फिर सीन सने पर शिफ्ट होता है। वो स्मूथी बना रही होती है, इतने में ही वहाँ जान आ जाता है और कहता है Sanem स्ट्रॉबेरीज। तो Sanem जान को स्ट्रॉबेरी देती है। तो जान एक स्ट्रॉबेरी Sanem को खिलाकर कहता है तुमने आज भी स्मूथी में स्ट्रॉबेरीज ऐड की है क्या? तो ये सुनकर Sanem को पुरानी मेमोरीज याद आ जाती है जब जान ने उसे आरजू के स्मूथी में स्ट्रॉबेरीज डालते हुए पकड़ लिया था। तो Sanem पूछती है आपको याद है? तो जान कहता है जिन चीज़ों की आप वैल्यू करते हैं उन्हें भूल पाना आसान नहीं होता है Sanem, तुम्हें पता है मैं किसकी बात कर रहा हूँ। ऐसा कहकर जान वहां से चला जाता है। फिर सीन डेरन पर शिफ्ट होता है। वो टेंशन ले रही होती है तो बुलुत उसे समझाता है देखो रिलैक्स हो जाओ, भूल जाओ कि तुम क्या हो, मैं भी पहले तुम्हारे जैसा ही था, पर अब देखो मैं एक अलग इंसान हूँ, यकीन करो तुम्हें अच्छा लगेगा डेरन। तो ये सुनकर डेरन को बहुत रिलीफ मिलता है। फिर सीन Sanem पर शिफ्ट होता है। उसे जान की बात समझ आ जाती है, इसलिए वो स्कार्फ टेबल पर रख देती है और डेरन को जाकर स्मूथी दे देती है। तो डेरन कहती है ओ डियर तुम कितनी अच्छी हो, मुझे इसे शूटिंग के बाद देना, मैं तब पी लूंगी। फिर सीन मिल्की वे पर शिफ्ट होता है। वो बन ठन कर मोहल्ले में आती है तो सब उसे देखते हैं। तो निहात पापा कहते हैं मेरी जान तुम मुझे पहले ज़्यादा अच्छी लगती थी। तो मिल्की वे कहती है ठीक है मैं चेंज कर कर आती हूँ, वैसे भी ये हुमा का स्टाइल है मेरा नहीं। फिर सीन जान पर शिफ्ट होता है। वो सिर्फ Sanem को कैप्चर कर रहा होता है तो जे जे डेरन से जाकर कहता है यार ये क्या चल रहा है, वो तो हमें ले भी नहीं रहा है। तो मुझे कहता है हाँ बीच में तो मैं टॉयलेट चला गया था, पर उसका तो ध्यान तक नहीं था, उसने मुझे कुछ नहीं कहा। तो ये सुनकर जान शूट स्टार्ट कर देता है, पर हर बार कुछ ना कुछ गलती होती है, इसलिए शूट परफेक्ट नहीं आता है। फिर लास्ट में परफेक्ट शॉट मिल ही जाता है और जान सबको पैकअप कह देता है। फिर सीन Sanem पर शिफ्ट होता है। उसे अपनी रिंग मिल जाती है तो वो बहुत खुश होती है और उसे पहन लेती है। वहीं दूसरी ओर जान को भी उसका स्कार्फ मिल जाता है तो वो भी बहुत खुश हो जाता है। फिर सीन हार्बर पर शिफ्ट होता है। Sanem वहाँ खड़ी होती है तो जान वहाँ अचानक से आता है तो Sanem उसके जेब में से अपना रुमाल निकालती है और जान Sanem के गले में से अपनी रिंग। फिर वो दोनों किस ही करने वाले होते हैं कि जान कहता है हम तो पार्टनर्स हैं ना। तो Sanem कहती है हाँ हम बिल्कुल सही कहा आपने। ऐसा कहकर Sanem खुश होकर वहां से चली जाती है। फिर सीन लायला, एमरी और निहात पापा पर शिफ्ट होता है, जहां निहात पापा अनहेल्दी फूड खा रहे होते हैं क्योंकि मिल्की वे गांव चली जाती है। तो एमरी कहता है सासू माँ गांव क्यों चली गई? तो लायला कहती है हनी वो मेरे ग्रैंडपा बीमार है ना, इसलिए उनकी देखभाल करने माँ अचानक से वहां पर चली गई। इतने में ही वहां मेलिहात आती है निहात पापा को अपने हाथ से बनाई हुई डेजर्ट खिलाने पर अनहेल्दी फूड को देखकर मेलिहात लायला पर बहुत चिढ़ जाती है और कहती है तुम अपने पापा को क्या ऐसा खाना खिलाओगी? तुम खुद खाना क्यों नहीं बनाती हो? हाँ कल से मैं ही खाना बनाकर लाती हूँ। तो एमरे कहता है लायला ये अच्छा मौका है, सासू माँ घर पर नहीं है, निहात पापा से कह दो कि हम दोनों ने जॉब छोड़ दी है। तो लायला निहात पापा को सब बता देती है। तो ये सुनकर निहात पापा बेहोश हो जाते हैं। तो मेलिहात कहती है हे भगवान तुम दोनों ने एक साथ जॉब क्यों छोड़ी? तो लायला कहती है मैं डॉक्टर को बुलाकर लाती हूँ। फिर कुछ देर बाद निहात पापा ठीक हो जाते हैं और वो मेलिहात से कहते हैं तुम मेरी पत्नी और Sanem को कुछ मत बताना। तो मेलिहात कहती है नहीं मैं खुद को कैसे रोकूं, मिल्की बे मेरी दोस्त है। तो लायला कहती है अगर आपने उन्हें बताया तो मैं आपको श्राप दे दूंगी, आप कभी भी पेस्ट्री नहीं बना पाएंगी। तो मेलिहात कहती है अरे बाप रे ठीक है मैं नहीं बोलूंगी, मतलब मैं कोशिश करूंगी खुद को चुप रखने की। तो लायला कहती है डैड मुझे तो लगा था कि आप मेरी जॉब का सुनकर बेहोश हो गए हैं। तो निहात पापा कहते हैं अरे बेटा ऐसे तुम अपना बिजनेस खोल रही हो तो मैं कैसे परेशान हो सकता हूँ, वैसे तुम क्या करने वाली हो? तो लायला कहती है हम म्यूजिक इंडस्ट्री में जा रहे हैं डैड। फिर सीन इगित पर शिफ्ट होता है। वो उस मजदूर से कहता है तुम्हें कोर्ट जाना है और ये कहना है कि तुम्हें ये एलर्जी Sanem के क्रीम से हुई है। ऐसा कहकर इगित उस मजदूर को पैसे दे देता है। फिर वो वहां से चला जाता है। तो उसके जाते ही जमाल कहता है ये मजदूर अच्छा आदमी है, मुझे इस पर भरोसा नहीं है इगित। तो इगित कहता है कल तक रुको फिर सब पता चल जाएगा, कल Sanem को नोटिस जाएगी और उनका प्रोडक्शन रुक जाएगा। तो जमाल कहता है हाँ तब तक तो मैं खुद ही Sanem की क्रीम्स के इंग्रेडिएंट कॉपी करके उसकी क्रीम मार्केट में लेकर आ जाऊंगा, पर मैं तो एक बिजनेसमैन हूँ इसलिए मैं ये कर रहा हूँ, पर आप क्यों ऐसा कर रहे हैं इगित? तो इगित कहता है मैं Sanem को बर्बाद करके उसे यहाँ से लेकर चले जाना चाहता हूँ, मैं एक पागल प्रेमी हूँ। तो अब आगे क्या होगा? क्या इगित Sanem को बर्बाद कर देगा? आगे क्या होगा जानने के लिए बने रहिए मेरे चैनल deewane hai hum पर। जल्द मुलाकात होगी अगले एपिसोड में।
लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, अच्छे लगे हम तो, मानो इतनी सी बात, दीवाने हो तुम तो। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, अच्छे लगे हम तो, मानो इतनी सी बात, दीवाने हो तुम तो। अलविदा दीवानों, जल्द मुलाकात होगी अगले एपिसोड में।